हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल SMART STUDY में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर ट्वेंटी करेंगे, जो कि class 8 की है और विषय है विज्ञान। ये वर्कशीट 9 दिसंबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट प्रकाश। आज हम प्रकाश परावर्तन के नियम और सल-, समतल दर्पण से बनने वाले प्रतिबिंब के लक्षणों के बारे में जानेंगे। प्रकाश परावर्तन के नियम, बेटा हम पिछली वर्कशीट में भी इसको देख चुके थे। प्रकाश परावर्तन का पहला नियम, आपतन कोण सदैव परावर्तन कोण के बराबर होता है। जब प्रकाश की कोई किरण किसी वस्तु से टकराती है, दर्पण से टकराती है, तो टकराकर वो परावर्तित हो जाती है। तो प्रकाश की किरण, इसे हम क्या कहते हैं, जो किसी दर्पण से टकराती है उसे हम क्या कहते हैं बेटा, आपतित किरण। और जो परावर्तित होकर टकरा कर वापस चली जाती है इसे हम क्या कहते हैं, परावर्तित किरण। तो ये दोनों आपतन कोण जहां और इसके बीच में जहां ये टकराती है वहां पे हमने अभिलंब खींचा था, पिछली वर्कशीट में ये हम कर चुके हैं बेटा। तो जहां आपतन किरण टकराती है और अभिलंब के बीच के कोण को हम आपतन कोण कहते हैं, ये जो कोण है इसे आपतन कोण कहते हैं, और परावर्तित किरण और अभिलंब के बीच के कोण को हम परावर्तन कोण कहते हैं। तो क्या कहा गया है, पहला नियम क्या है, आपतन कोण परावर्तन कोण के सदैव बराबर होता है, कि जितना आपतन कोण होगा उतना ही परावर्तन कोण होगा, ये दोनों कोण एक दूसरे के बराबर होंगे। प्रकाश परावर्तन का दूसरा नियम है, आपतित किरण आपतन बिंदु पर अभिलंब और परावर्तित किरण ये सभी एक ही तल में होते हैं। इसका मतलब है कि ये देखिए, ये तीनों, यहाँ से आपतित किरण आ रही है, यहाँ से परावर्तित किरण आ रही है और ये अभिलंब, ये तीनों एक ही तल में होते हैं, मतलब एक ही जगह बनते हैं। ऐसा नहीं कि अभिलंब यहाँ बन, अभिलंब यहाँ बन रहा है, अप, अप, आपतित किरण यहाँ है और परावर्तित किरण यहाँ, ऐसा नहीं होगा। ये तीनों क्या होंगे, एक ही तल पर होंगे। तो ये है प्रकाश का परावर्तन का नियम। तो इसे बेटा आप फर्स्ट क्वेश्चन ये बना दीजिएगा कि पराश-, प्रकाश के परावर्तन के नियम लिखिए। तो फर्स्ट और दोनों नियम, पहला और दूसरा नियम आपको लिखना है। अब हम देखते हैं सल्पर, समतल दर्पण पे प्रतिबिंब आओ एक गतिविधि द्वारा समझते हैं। इसे ध्यान से समझिए बेटा। सामग्री समतल दर्पण और एक टॉर्च। आपको क्या करना है, समतल दर्पण पी क्यू के सामने टॉर्च रखनी है। आपको क्या करना है, यहाँ पे एक टॉर्च रखनी है। सम-, ये समतल दर्पण है पी और क्यू। देखिए यहाँ से ध्यान से समझिए बेटा, ये समतल दर्पण है, ठीक है। इसके सामने आपको यहाँ पे एक टॉर्च रखनी है। टॉर्च से क्या होगा, दर्पण पर दो किरणें ओ ए और ओ सी आपतित होगी। अब क्या होगा, यहाँ से दो किरणें देखो ओ ए ओ सी, ये दो किरणें क्या होंगी, आपतित होंगी। दो किरणें, अ, दर्पण पर गिरेंगी। अब पी क्यू की सतह पर ए और सी अभिलंब खींचेंगे। अब हम क्या करेंगे, जहां पे ये किरणें टकराती है वहां पे हम क्या खीं-, खींचेंगे, अभिलंब खींचेंगे। देखो यहाँ पे हमने किया ए सी और यहाँ पे हमने ये सी, ये दोनों हमने क्या खींच दिए, अभिलंब खींच दिए इसकी तरह। अब देखिए अब क्या करेंगे, अब दर्पण पी क्यू की सतह पर ए और सी अभिलंब खींचे। अब ए से परावर्तित होने वाली ए बी किरण और सी से परावर्तित होने वाली सी डी खींचेंगे। अब हम क्या खींचेंगे, देखिए यहाँ से क्या हो रहा है, ये परावर्तित हो रही है और यहाँ से ये परावर्तित हो रही है। तो यहाँ से हम ए से परावर्तित ए बी, ये हो जाएगी ए बी और ये हो जाएगी ए डी, सी डी, ये हो जाएगी सी डी। हम इस तरह से परावर्तित किरण खींचेंगे, जैसे अभी हमने देखा था कि इस तरह से परावर्तित होती है ना किरण, तो इस तरह से हमने इसको यहाँ से परावर्तित कर दिया। अब देखिए इन रेखाओं को पीछे की ओर बढ़ाइए। अब क्या करते हैं, जो ये परावर्तित किरणें हैं हम इसे पीछे की तरफ बढ़ाते हैं। देखो इन दोनों को पीछे की तरफ बढ़ाते हैं, इन दोनों को पीछे की तरफ बढ़ाइए। ये क्या रेखाएं आपस में मिलती है? तो बेटा हमने देखा कि हाँ ये एक बिंदु ओ पर आपस में मिलती है। यदि हाँ तो उस बिंदु को ओ से निरूपित कीजिए। हमने इसको ओ से निरूपित कर दिया। क्या परावर्तित किरणें ई पर स्थित किसी दर्शक के नेत्र को बिंदु ओ से आती हुई प्रतीत होंगी? तो देखो यहाँ पे हमारी नेत्र है, यहाँ से क्या ये इस तरह से सीधी सीधी आती हुई प्रतीत हो रही है ना, तो क्योंकि परावर्तित किरणें वास्तव में ओ पर मिलती नहीं है बल्कि मिलती हुई प्रतीत होती है। ये एक्चुअल में यहाँ मिल नहीं रही है, देखो यहाँ पे ये मिल नहीं रही है। ये हमने तो प्रकाश की जो किरण थी वो तो देखो इस तरह से मूव कर गई, जो प्रकाश की किरण थी वो यहाँ से टकराई और वापस परावर्तित हो गई, लेकिन वो हमने जब उसको पीछे लेके गए हम उसको, तो वो हमें मिलती हुई प्रतीत हुई, टकराती हुई क्या हुई, प्रतीत हुई। तो ये ओ पर मिलती नहीं है, मिलती हुई प्रतीत होती है। इसीलिए हम कह सकते हैं कि ओ का आभासी प्रतिबिंब ओ पर बनता है। तो इसका ये ओ वस्तु थी, इसका आभासी प्रतिबिंब कहाँ बनता है, ओ पर बनता है। बेटा ध्यान से समझना है, यहाँ से दो किरणें आई, उनको हमने परावर्तित कर दिया। परावर्तित करने के बाद जब हम उसको पीछे लेके गए तो वो ओ पे उसका प्रतिबिंब बनता है। एक्चुअली वो प्रतिबिंब कैसा है, आभासी। आभासी का मतलब है कि हमें प्रतीत होता है कि शायद ऐसा होगा, एक्चुअल में ऐसा नहीं होता है। तो ये है आज का समतल दर्पण और एक टॉर्च पर किस तरह से प्रतिबिंब बनता है। बेटा इसको अच्छे से समझना है, इसको बार बार थोड़ा सा दो तीन बार रीड करेंगे, एनसीईआरटी के साथ रीड करेंगे तब आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब हम देखते हैं समतल दर्पण द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब के लक्षण क्या क्या हैं। प्रतिबिंब जो बन रहा है, जो यहाँ पे ओ प्रतिबिंब बना था, ये कैसा होता है, दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर दिखाई देता है जितनी दूरी पर वस्तु दर्पण के सामने रखी होती है। तो ये प्रतिबिंब उतनी ही दूरी पर है, यहाँ पे जो डिस्टेंस दिखाया गया है भी उतनी ही दूरी पर होता है जितनी दूरी, जितना वस्तु उतनी दूर है उतना ही दूर प्रतिबिंब बनता है। प्रतिबिंब सीधा और बिंब के आकार का बनता है। प्रतिबिंब कैसा होता है, सीधा होता है और बिंब के आकार का बनता है। बिंब मतलब कि जो वस्तु थी उसके आकार का ही बनेगा, उससे छोटा या बड़ा नहीं, जितनी वस्तु है उसके आकार का ही बनेगा। प्रतिबिंब को पर्दे पे प्राप्त नहीं किया जा सकता, यह आभासी होता है। मतलब ये देखो प्रतिबिंब दिख रहा है इसको, ये वास्तव में नहीं है, ये बस आभासी है, हमें फील होता है कि ऐसा प्रतिबिंब है, एक्चुअल में नहीं है। तो पर, जो प्रतिबिंब है उसको पर्दे पे प्राप्त नहीं किया जा सकता, उसको हम ले नहीं सकते, लेकिन क्या है, क्योंकि वह आभासी होता है। समतल दर्पण में वस्तु का दायां भाग बायां भाग प्रतीत होता है। अगर समतल दर्पण में हम देखते हैं तो वस्तु का दायां भाग प्रतिबिंब में बायां भाग प्रतीत होता है। इसे हम पार्श्व व्यतिकरण कहते हैं। इसे क्या कहा जाता है, पार्श्व व्यतिकरण। मतलब कि जब हमने दायां शीशे में हम देखेंगे तो दायां हाथ उठाएंगे, वहां मिरर में जो हाथ उठेगा वो कौन सा हो जाएगा, बायां हो जाएगा। तो क्या आप समझ सकते हैं कि एम्बुलेंस शब्द को इस प्रकार क्यों लिखा जाता है? देखिए इस इस समय हम अगर देखते तो एम्बुलेंस के ऊपर उल्टे शब्दों में लिखा जाता है एम्बुलेंस। क्यों? क्योंकि जब सामने वाली गाड़ी देखती है उसमें साइड मिरर लगा होता है, वो समतल दर्पण है, तो वहां से उसको सीधा एम्बुलेंस दिखाई देता है और वो उसको जगह दे देता है, इसीलिए यहाँ पे सीधे उल्टे शब्दों में लिखा होता है एम्बुलेंस। अब हम करते हैं इसके प्रश्न उत्तर।
समतल दर्पण द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब के कोई चार लक्षण बताइए। तो देखो बेटा यहाँ पे बहुत अच्छे से दिया गया है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक आप इसका आंसर करेंगे। आंसर नंबर वन हम इसको अच्छे से समझ चुके हैं बेटा। क्या करना है इसके अंदर, देखो सीधी उतनी ही दूरी पे बनता है जितनी दूरी में वस्तु होती है। आकार सीधा और प्रतिबिंब कैसा होता है, प्रतिबिंब सीधा और बिंब के आकार का होता है। पर्दे पे प्राप्त नहीं किया जा सकता क्योंकि आभासी होता है, और दायां भाग बायां भाग दिखाई देता है। तो ये है समतल दर्पण पे बनने वाले प्रतिबिंब के चार लक्षण। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। देखिए इसे समझना है बेटा, देखो क्या कहा गया है। पिंकी दर्पण में अपना प्रतिबिंब देख रही थी, दर्पण और प्रतिबिंब के बीच की दूरी चार मीटर है। तो हम कलर से लेते हैं, मानो कि ये दर्पण है, ये क्या है बेटा, ये दर्पण है, ठीक है। यहाँ पे हमने दर्पण दिखा दिया। अब क्या कहा गया है, इसे हम इधर से कर लेते हैं, एक सेकंड बेटा, इस तरह से कर लेते हैं हम, क्वेश्चन समझने में आसानी रहेगी। देखो क्या कहा गया है कि दर्पण और उसके प्रतिबिंब के बीच की दूरी चार मीटर है। यदि एक वह एक मीटर दर्पण की ओर चलती है तो उसके प्रतिबिंब और पिंकी के बीच की दूरी क्या होगी। देखो क्या कहा गया है कि यहाँ पे एक पिंकी, ये पिंकी मान लो ये क्या है दर्पण, हम इसे समझते हैं, ये है दर्पण, और दर्पण में अपना पिंकी अपना प्रतिबिंब देखती है, दर्पण और प्रतिबिंब, ये उसका प्रतिबिंब हुआ। यहाँ पे हम लिख हम यहाँ पे हम लिख देते हैं प्रतिबिंब, ठीक है। यहाँ पे हमने लिख दिया प्रतिबिंब, ये हमारा हो गया दर्पण, ठीक है। फर्स्ट कंडीशन हम ये देखते हैं, फर्स्ट कंडीशन देखो इन दोनों की दूरी कितनी है चार मीटर, इन दोनों की दूरी कितनी है चार मीटर। तो हमने देखा था कि प्रतिबिंब में उतनी ही दूरी पे बनता है जितनी दूरी में वस्तु रखी होती है। तो यहाँ पे हमें बिंब मिलेगा, जो वस्तु मिलेगी यहाँ पे बिंब लिखेंगे, ये भी कितना हो जाएगा चार मीटर। तो एक्चुअल में यहाँ पे बिंब प्रतिबिंब आया हमारा, ये हमारा प्रतिबिंब हो गया, ये हमारा बिंब हो गया और ये हमारा दर्पण हो गया। तो इन दोनों की टोटल आपस में दूरी कितनी हो गई आठ मीटर। ये हमारा फर्स्ट पॉइंट कहा उसने। अब देखो सेकंड पॉइंट में क्या कहता है, यदि वह एक मीटर दर्पण की ओर चलती है, मतलब वो यहाँ पे आ गई, ये प्रति ये बिंब था, ये दर्पण है हमारा, तो वो एक मीटर यहाँ पर आ गई, आगे की तरफ आ गई। अब इनकी दूरी कितनी हो गई तीन मीटर। तो जब एक मीटर वो आगे की तरफ आएगी तो जो प्रतिबिंब है, ये क्या है प्रतिबिंब, प्रतिबिंब भी क्या होगा एक तरफ आगे की तरफ आएगा। अब इनकी दूरी भी कितनी हो गई तीन, इनकी दूरी भी कितनी हो गई तीन। तो इन दोनों की टोटल दूरी कितनी हो गई, इन दोनों की टोटल दूरी कितनी हो गई बेटा, तो इसका आंसर आ जाएगा सिक्स मीटर, ठीक है, इसका आंसर आ जाएगा सिक्स। तो आपको दोनों ही इस तरह से डायग्राम बना के बेटा एक्सप्लेन करना पड़ेगा, आपको लिखना पड़ेगा, पहले यहाँ पे दर्पण लिखना पड़ेगा, उसके बाद यहाँ पे दर्पण दिखा दीजिएगा और चार मीटर की दूरी पे दिखा दीजिएगा प्रतिबिंब, यहाँ पे लिख दीजिएगा प्रतिबिंब और यहाँ पे भी लिख दीजिएगा प्रतिबिंब, क्योंकि दोनों की दूरी क्या है बराबर है, चार चार मीटर आ जाएगी। ये फर्स्ट केस केस हुआ। सेकंड केस में क्या हुआ, जो बिंब था वो तीन मीटर एक मीटर आगे की तरफ बढ़ा, तो अब दूरी कितनी रह गई तीन मीटर की दूरी रह गई। तो यहाँ से प्रतिबिंब भी आगे की तरफ खिसकेगा, इसकी भी दूरी कितनी रह गई तीन मीटर। तो अब प्रतिबिंब, अब उसने क्या पूछा है कि पिंकी और प्रतिबिंब, ये पिंकी थी हमारी, यहाँ पे हम लिखेंगे ये पिंकी है, पिंकी और प्रतिबिंब की दूरी कितनी हो गई छह मीटर। कितना आंसर आ जाएगा इसका सिक्स मीटर। बेटा इसी तरह से आपको करना पड़ेगा, पूरा यहाँ पे लिखना पड़ेगा प्रतिबिंब आपको लिखना पड़ेगा यहाँ पे कि प्रतिबिंब और बिंब की दूरी और पिंकी की दूरी कितनी है, तीन मीटर। ठीक है, तीन metre, sorry six metre, six metre इसका आंसर आ जाएगा। बेटा थोड़ा कंफ्यूज हो रहे हो तो थोड़ा ध्यान से समझ के करना है इसको, ठीक है। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब करते हैं प्रश्न नंबर तीन। अंग्रेजी वर्णमाला के वो अक्षर लिखिए जिनके प्रतिबिंब बिल्कुल उनकी तरह ही बनते हैं। तो देखिए कौन कौन से ऐसे अल्फ़ाबेट्स हैं बेटा जिनके जो अक्षर है जिनके प्रतिबिंब एकदम वैसे ही बनते हैं। तो देखते हैं A H I M O T U V X और वाई। बेटा ये ऐसे प्रतिबिंब हैं जिनके प्रतिबिंब वैसे ही बनेंगे एक्चुअल में जैसे ये हैं। तो ये अल्फ़ाबेट्स होंगे, आप यहाँ पर लिख देंगे। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। प्रतिबिंब जिस पर्दे पर प्राप्त, प्रतिबिंब जिसे पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जाता वह कहलाता है आभासी प्रतिबिंब। हम इसे पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते, हमें लगता है कि ये प्रतिबिंब है, एक्चुअल में ये क्या है, आभासी। प्रतिबिंब जिसे पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता वह आभासी प्रतिबिंब कहलाता है। समतल दर्पण में वस्तु का दायां भाग प्रतिबिंब का बायां भाग दिखाई देता है। एक्चुअली होता क्या है, दायां भाग क्या दिखाई देगा, बायां भाग, या बायां भाग दायां भाग, एक ही बात लिख सकते हैं आप। समतल दर्पण में वस्तु का दायां भाग प्रतिबिंब का बायां बायां भाग दिखाई देता है। तो ये हो जाएगा आपका सेकंड क्वेश्चन बी इसका फिलिंग द ब्लैंक्स। तो बेटा सेकंड क्वेश्चन को थोड़े अच्छे से कीजिएगा, जैसे बताया गया है कि आपको यहाँ पे लिखना है बिंब या पिंकी लिख दीजिएगा, इस तरफ प्रीति लिख दीजिएगा, यहाँ पे दर्पण लिख दीजिएगा। तो इस तरह से आपको ये करना होगा, ठीक है स्टूडेंट। तो बेटा आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.